Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपके एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास 9th स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में इतिहास का चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है आधुनिक विश्व के चरवाहे, और आज हम करने वाले हैं इनके NCERT solutions. चलिए तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। जी हाँ, अगर आपके लिए ई बुक्स और ई नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए, सारी चीजें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। आज हम सारे NCERT सॉल्यूशन करने वाले हैं इस चैप्टर के। जैसे ही चैप्टर आपका खत्म होता है उसके पीछे जस्ट, जस्ट नेक्स्ट पेज में क्या मिलते हैं आपको, काफी सारे क्वेश्चन आंसर मिलते हैं। प्रश्नावली लिखा होता है, अभ्यासगत प्रश्नोत्तर लिखा होता है, बस वही सारे क्वेश्चन आंसर आज हम सॉल्व करने वाले हैं। तो चैप्टर तो मैंने, मैंने पूरा पढ़ा दिया है, ठीक है, आपने पढ़ भी लिया होगा। अलग-अलग वीडियो में अलग-अलग टॉपिक को मैंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है, और अगर आपने नहीं पढ़ा है तो भाई साहब जल्दी जाइए और पढ़ लीजिए पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से, ठीक है। चलिए तो जो कुछ आपने पढ़ा है उससे रिलेटेड सवाल अब यहाँ पर आज होने वाले हैं, ठीक है। तो मजा आएगा, बिल्कुल मजा आएगा, क्योंकि NCERT solutions का जो सेशन होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट भी होता है, परीक्षा में भी सवाल यहीं से आते हैं, ठीक है। चलिए तो इसमें पहला सवाल क्या है? पहला सवाल कहता है कि स्पष्ट कीजिए कि घुमंतु समुदायों को बार-बार एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाना पड़ता है। जो घुमंतु समुदाय है, चरवाहा समुदाय है, उनको बार-बार एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाना पड़ता है, एक बात ये पूछी गई है यहाँ पर, ठीक है। और दूसरा क्या पूछा गया है कि इस निरंतर आवागमन से पर्यावरण को क्या लाभ है, दूसरी बात ये पूछी गई है। चलिए तो देखें आंसर को देखते हैं। तो सबसे पहले तो घुमंतु समुदायों के बारे में हमें बताया गया है और इनको खाना बदोश भी कहा जाता है। जी हाँ, घुमंतु समुदाय को और क्या कहा जाता है, खाना बदोश भी कहा जाता है। इन्हीं को हम क्या कह सकते हैं, खाना बदोश भी। यही घुमंतु समुदाय भी होता है, ठीक है, यही घुमंतु समुदाय भी होता है और इसी को हम क्या कह सकते हैं, खाना बदोश भी कह सकते हैं। तो ये वे लोग होते हैं जो एक जगह पर नहीं रहते, ठीक है, बल्कि जीवन जीने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर आते जाते रहते हैं। घुमंतु शब्द का मतलब क्या है, जो लोग एक जगह से दूसरी जगह घूमते ही रहे। अब ये किस लिए एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे? चारागाहों की खोज में, अपने पशुओं को चराने के लिए, ताकि पशुओं के साथ साथ इनका जीवन भी चलता रहे, इनका रोजगार चलता रहे। ठीक, एक बात क्लियर। अब देखें वर्तमान समय की हम बात करें तो वर्तमान में दुनिया में हम अभी भी खाना बदोशों और प्रवासी समाजों से मिलते हैं। जी हाँ, जिनके पास दुनिया भर में पक्के घर नहीं हैं। आपने देखा होगा बंजारों को, ठीक है, देखा है, वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं, काफी सजे धजे लोग रहते हैं। महिलाएं जो हैं वो पहनती एक तरीके का लहंगा पहनती हैं, इतना लंबा घूंघट डाले रहती हैं, इतनी सारी पूरे हाथ भर के जो है हाथी दांत की चूड़ियां पहने होती हैं, सफेद सफेद चूड़ियां पहने होती हैं, काफी सारे टैटूज भी बनवाए रहती हैं। ठीक है, तो ये बंजारा समुदाय जो आजकल हम देखते हैं वो कैसा समुदाय है? घुमंतु समुदाय है, एक जगह से दूसरी जगह जाता रहता है, इनके स्वयं के पक्के घर भी नहीं होते हैं। ठीक है, जहां जाते हैं वहीं पर डेरा डाल लेते हैं, जितने दिन वहां काम होता है वहां करते हैं, दूसरी जगह अपना जो है आ, सब सामान लेके निकल पड़ते हैं। ठीक है, तो अब क्या कहा गया है नेक्स्ट पॉइंट में कि एक प्रकार का खाना बदोश होता है जिसे देहाती खाना बदोश के रूप में जाना जाता है, जो मवेशी चराने वाले होते हैं। घुमंतु समुदायों के बारे में आगे और क्या कहा गया है? घुमंतु समुदायों के बारे में आगे कहा गया है कि एक तरीके के खाना बदोश होते हैं। क्या होते हैं? खाना बदोश होते हैं, जिसे देहाती खाना बदोश के रूप में जाना जाता है, जो मवेशी चराने वाले होते हैं। अब देहाती खाना बदोश क्यों कहा गया है? ये शहरों में निवास नहीं करते हैं, ये ग्रामीण इलाकों में निवास करते हैं, शहरों से काफी दूर। ठीक है, और ये मवेशी चराने वाले लोग होते हैं, यानी कि पशु चराने वाले लोग होते हैं, जो अपने जानवरों के लिए चारागाह की तलाश में घूमते रहते हैं। यहाँ पर हमसे पूछा गया कि स्पष्ट कीजिए घुमंतु समुदायों को बार-बार एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाना पड़ता है? तो भाई इनका ये काम ही होता है, यहाँ पर हम ये बात सीख चुके हैं। ऑलराइट, क्लियर है इतना आंसर? अब देखें, अब देखो, खाना बदोश लोगों का गर्मियों और सर्दियों के बीच चक्रीय आवागमन होता था। क्योंकि हमसे ये पूछा गया कि एक घुमंतु समुदाय है या खाना बदोश है, वो एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाते रहते हैं? तो यहाँ पर एक फैक्ट नजर आता है जो कि मैंने चैप्टर में भी आपको पढ़ाया था कि इनका गर्मी और सर्दी जैसे ही मौसम चेंज होता था ये दूसरी जगह चले जाते थे। ठीक है, तो देखो भाई कैसे जलवायु परिस्थितियां, यहाँ पर एक शब्द का प्रयोग हुआ है चक्रीय आवागमन, यानी कि गर्मी में घर, उस गर्मी में जो इलाका होता था, जैसे हम पहाड़ी इलाकों की बात करें तो पहाड़ी इलाकों में ठंड में क्या होता है, बर्फ जम जाती है, तो वो क्या करते थे, पहाड़ी इलाकों के नीच निचले स्तर पर आ जाते थे, जिससे वहां पर उन्हें चारागाह मिलेगा। और जैसे ही ठंड खत्म हुई वो पहाड़ों के ऊपर चले जाते थे गर्मी में, क्योंकि गर्मी में बर्फ पिघल जाती थी, वहां पर मैदान बन जाता था, चारा उगाता था। तो सर्दी और गर्मी में इनका चक्रीय आवागमन होता रहता था कि सर्दी में ये रहेंगे पहाड़ों के नीचे, गर्मी में रहेंगे पहाड़ों के ऊपर, फिर सर्दी आएगी तो फिर नीचे आ जाएंगे, फिर ऊपर। तो चक्रीय आवागमन यानी कि ये सर्कल में इनका काम चलता रहेगा। अब देखें जलवायु परिस्थितियां, तो खानाबदोश लोगों की आवाजाही के लिए मुख्य रूप से जलवायु परिस्थितियां जिम्मेदार होती हैं। जैसी जलवायु होगी उस हिसाब से वो अपना स्थान परिवर्तित कर लेंगी। ठीक है, तो सर्दियों में जब ऊंचे पहाड़ बर्फ से ढक जाते हैं, ठीक है, तो वे निचली पहाड़ियों की ओर चले जाते हैं और गर्मी शुरू होते ही वे अपनी पिछली यात्रा शुरू कर देते हैं। ठीक है, गर्मी शुरू होगी यानी कि वो फिर से पहाड़ पर चले जाएंगे। फिर क्या है, मानसून का आना और जाना भी उनकी आवाजाही तय करता है। उदाहरण के लिए देखें तो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के गोल्ला समुदाय के लोग जो हैं शुष्क मौसम में तटीय इलाकों की ओर चले जाते हैं। जब मौसम शुष्क होता है तो वे तटीय इलाकों की तरफ चले जाते हैं कि वहां पर उन्हें चारा मिलेगा, और बारिश आने पर ये वापस अपने क्षेत्र में आ जाते हैं। यानी कि जैसे ही मौसम परिवर्तित होता है ये चारागाहों की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह आते जाते रहते हैं। दूसरा पॉइंट है चारा। ठीक है, जलवायु परिस्थिति के बाद दूसरा पॉइंट है चारा। तो देखें पशुओं के लिए चारा, पशुओं के लिए चारा एक और महत्वपूर्ण कारक है जो खाना बदोशों की आवाजाही को तय करता है, क्योंकि पशु पालन ही इनका मुख्य व्यवसाय होता है। पशुओं से जो उत्पाद प्राप्त होते हैं उसी से इनका रोजगार चलता है, उसी से इनका घर चलता है। तो पशुओं के लिए भोजन तो इन्हें खिलाना पड़ेगा, चारा तो देना पड़ेगा। तो जब जहां चारा उपलब्ध होता है वहां ये चले जाते हैं। फिर गुज्जर बकरवाल, बताओ भैया, गुज्जर बकरवाल एक चरवाहे समुदाय का नाम है। किस क्षेत्र के चरवाहे समुदाय का नाम है गुज्जर बकरवाल? तेजी से कमेंट में आना चाहिए। गुज्जर बकरवाल, गुज्जर बकरवाल निचली पहाड़ियों में चारागाह की उपलब्धता के कारण शिवालिक की निचली पहाड़ियों की ओर पलायन करते हैं। गुज्जर बकरवाल कहाँ? गुज्जर बकरवाल ऊपर उत्तर भारत, जम्मू कश्मीर की बात हो रही है। यहाँ पर कहाँ की बात हो रही है? जम्मू कश्मीर की बात हो रही है।
तो गुज्जर बकरवाल क्या करते हैं, निचली पहाड़ियों में चारागाह की उपलब्धता के कारण शिवालिक की निचली पहाड़ियों की ओर पलायन करते हैं, क्योंकि ठंड में इनके ऊपर पहाड़ों के ऊपर जो है बर्फ जम जाती है, वहां चारा उपलब्ध नहीं हो पाता, तो ये जो पहाड़ी है, शिवालिक का पहाड़ है, उसके निचले इलाकों में आ जाते हैं। तीसरा पॉइंट है यहाँ पर खाद्यान्न, ठीक है, खाद्यान्न यानी कि अनाज, ठीक। तो विभिन्न क्षेत्रों में खाद्यान्न की उपलब्धता भी एक महत्वपूर्ण कारक है जो उनके प्रवास को तय करता है। प्रवास का मतलब क्या होता है? प्रवास यानी कि यात्रा, यात्रा यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जो ये जाते हैं उसकी बात यहाँ पर कही जा रही है, ठीक है। तो विभिन्न क्षेत्रों में खाद्यान्न की उपलब्धता भी एक महत्वपूर्ण कारक है जो उनके प्रवास को तय करता है। उदाहरण के तौर पर देखें तो उदाहरण के लिए धनगर को कोंकणी किसानों से चावल मिलता है। अब बताओ भैया कमेंट करके कि धनगर समुदाय, धनगर चरवाहा समुदाय कहाँ रहता है, कहाँ का है, किस भारतीय राज्य का है धनगर चरवाहा समुदाय? बता दो जल्दी से। धनगर चरवाहा समुदाय कहाँ का है, कमेंट करके बताना है। धनगर चरवाहा समुदाय, धनगर चरवाहा समुदाय है भाई साहब महाराष्ट्र का। कहाँ का है धनगर चरवाहा समुदाय? आपको मिलेगा महाराष्ट्र में, ठीक। तो धनगर को कोंकणी किसानों से चावल मिलता है। महाराष्ट्र के लोग क्या करते हैं, कोंकण के तटीय इलाके में चले जाते हैं, ठीक है, चारागाह की तलाश में, चरवा उसमें चारे की तलाश में पशुओं के लिए जब वहां जाते हैं और उनके लिए ये काम भी करते हैं तो बदले में इन्हें धान मिल जाता है, चावल मिल जाता है। तो खाद्यान्न की उपलब्धता के लिए भी ये क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। अब जो निरंतर आंदोलन हुए हैं उसका पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये जो क्वेश्चन था अपना कि इस निरंतर आवागमन से पर्यावरण को क्या लाभ है। चरवाहे जो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं, आवागमन लगातार करते रहते हैं, क्या इससे पर्यावरण को लाभ है? बस दूसरा पार्ट का आंसर आपको बताया जा रहा है, ठीक है। <clears throat> तो देखें, निरंतर गतिविधि से चरवाहों को पुनः स्वस्थ होने का अवसर मिला। जो निरंतर इनका आवागमन हो रहा है उस गतिविधि से चारागाहों को चारा चारागाहों को पुनः स्वस्थ होने का अवसर मिला। यानी कि जैसे आ, हम बात करें, हमने पहाड़ी इलाकों की बात करी थी, पहाड़ी इलाकों में जो है सर्दी का मौसम है तो ये इलाका किससे ढका हुआ है? ये इलाका पूरा का पूरा बर्फ से ढका हुआ है। ये इलाका इस तरीके से बर्फ से ढका हुआ है। तो अब क्या करेंगे, अब चरवाहे आ जाएंगे निचले इलाके में, क्योंकि सर्दी में, ठंड में, ठंड के मौसम में जो है यहाँ पर इन्हें क्या मिलेगा, इस तरीके से घास चारा इनको मिल जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद जब गर्मी का मौसम आएगा, जब गर्मी का मौसम आएगा तो ये जो पहाड़ों पर बर्फ है ये पिघल जाएगी। यहाँ पर, यहाँ पर क्या उगाएगी, यहाँ पर वापस से घास उगाएगी। तो ये क्या करेंगे, गर्मी के इलाके में ऊपर चले जाएंगे। अब जब ये गर्मी के इलाके में ऊपर जाएंगे तब तक ये चारागाह जहां पर इनके पशुओं ने अभी तक पूरे ठंड भर चराई करी थी ये फिर से पनप जाएगा। फिर जब ये नीचे आएंगे तो ऊपर के चारागाह का विस्तार हो जाएगा, यानी कि वहां पर फिर से पनपने लगेगी घास। तो निरंतर गतिविधि से चारागाहों को पुनः स्वस्थ होने का अवसर मिला और इससे उनका अति प्रयोग रुक गया, यानी कि एक जगह का ही ज्यादा प्रयोग नहीं होगा जिससे जमीन भी बंजर नहीं होगी। फिर दूसरा पॉइंट क्या है, खाना बदोशों के झुंड खेतों में खाद डालते हैं, इसीलिए रासायनिक खाद का इस्तेमाल कम होता है। जो खाना बदोशों के झुंड होते हैं, चरवाहों के या घुमंतु समुदाय के झुंड होते हैं, वो खेतों में खाद डालने का काम करते हैं, इसलिए रासायनिक खाद का इस्तेमाल भी बहुत कम होता है, ठीक है। तो पर्यावरण पर इस निरंतर आवागमन का, निरंतर आवागमन का, यहाँ पर आप निरंतर आवागमन कर सकते हैं। तो इस निरंतर आवागमन का क्या प्रभाव पड़ा, पर्यावरण पर अनुकूल प्रभाव ही पड़ा, यानी कि पर्यावरण को लाभ ही हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू है, सवाल नंबर दो क्या कहता है कि इस बारे में चर्चा कीजिए कि औपनिवेशिक सरकार ने निम्नलिखित कानून क्यों बनाए। यह भी बताइए कि इन कानूनों से चरवाहों के जीवन पर क्या असर पड़ा। क्या पूछा गया है कि औपनिवेशिक सरकार ने निम्न कानून क्यों बनाए, यह भी बताइए कि इन कानूनों से चरवाहों के जीवन पर क्या असर पड़ा। कुछ कानून बनाए थे। पहला कानून था प्रतिभूमि नियमावली, ठीक। दूसरा बनाया था वन अधिनियम, तीसरा बनाया था अपराधी जनजाति अधिनियम, चौथा बनाया था इन्हें चराई कर, चराई पर कर लगाया था। अब ये सब कानून जो बनाए थे औपनिवेशिक सरकार ने, तो इन सब कानूनों के कारण चरवाहों के जीवन पर क्या असर पड़ता है, चलिए तो समझते हैं। पहला है, पहला है आपके पास क्या, प्रतिभूमि नियमावली, जो ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाया गया नियम था, इसका चरवाहों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है समझते हैं, ठीक है। अब सुनना, इस अधिनियम के बनने के बाद खाना बदोशों की गतिशीलता प्रतिबंधित कर दी गई, यानी कि जो खाना बदोश, जिनका मतलब होता है घुमंतु चरवाहे, उनकी गतिशीलता जो है एक जगह से दूसरी जगह वो आते जाते रहते थे, तेजी से अपना काम करते रहते थे, उस पर क्या लगा दिया, पाबंदी लगा दी, प्रतिबंध लगा दिया।
एक बात, फिर इस अधिनियम के तहत चारागाह की जमीन बड़े जमींदारों को दे दी गई। जो चारागाह की जमीन थी चरवाहों से खाली करा ली, उसके अंदर आना चरवाहों का प्रतिबंधित कर दिया और उस जमीन, जमीन जो है किसको सौंप दी गई, बड़े-बड़े जमींदारों को सौंप दी गई। ठीक है, इससे खाना बदोशों के चारागाह कम होते गए। फिर क्या होता है, अब जब चारागाह कम हो गए तो चारागाहों के घटने के कारण खाना बदोशों की कृषि क्षमता में गिरावट आई तथा उनके व्यापार और शिल्प पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। ऑलराइट, तो परती भूमि नियमावली का चरवाहों के जीवन पर कुछ इस प्रकार का प्रभाव पड़ता है। दूसरा कानून इनने वन अधिनियम का बनाया था, फॉरेस्ट एक्ट ये लेके आए थे। इसका चरवाहों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है समझते हैं। पहला प्रभाव ये पड़ा था कि अब उन्हें कई जंगलों में जाने से रोक दिया गया, वो कई सारे जंगलों में जा ही नहीं सकते थे, इसलिए उनके चारागाह कम होते गए। फिर कानून बनने के बाद उनकी गतिविधियों को विनियमित किया गया। जब ये कानून बन गए तो उनकी जो यहाँ वहां जाने की गतिविधियां थी उनको ये अपने अंडर में करके रेगुलेट करने लगे कि भाई साहब अब आप हमारे अनुसार काम करोगे। ठीक है, फिर परमिट प्रणाली शुरू करी गई। परमिट प्रणाली यानी कि लाइसेंस की प्रणाली शुरू करी गई। बिना लाइसेंस के कोई भी चरवाहा अपने पशुओं को नहीं चरा सकता था। ठीक है, तो जिसके तहत उनके प्रवेश और प्रस्थान का समय निर्दिष्ट किया गया। अगर आपके पास परमिट है यानी कि लाइसेंस है तभी आप पशुओं को चराने के लिए अंदर लेके आ सकते हैं। और जितनी संख्या में पशु होंगे, जितनी संख्या में आपके पशु होंगे उनके हिसाब से टैक्स भी लिया जाएगा और उनके अंदर जाने का और बाहर आने का समय भी निश्चित कर दिया कि मान लो आप सिर्फ एक घंटे के लिए ही अंदर जा सकते हो पशुओं को चराने के लिए। फिर अब उन्हें जंगलों में अधिक समय तक रहने की अनुमति नहीं थी, वो जंगल में बहुत देर तक नहीं रह सकते थे। यदि वे अधिक समय तक रहते तो उन पर जुर्माना भी लगाया जाता था। ठीक है, तो वन अधिनियम के तहत चरवाहों के जीवन पर कुछ इस तरीके के प्रभाव पड़े। अब क्या है, जो तीसरा नियम ये लेके आए थे अपराधी जनजाति अधिनियम। क्या? अपराधी जनजाति अधिनियम कब लेके आए थे? 1871 में। ये याद रखना है आपको क्योंकि पूछा जा सकता है कि अपराधी जनजाति अधिनियम ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार के द्वारा कब पास किया गया। तो कब पास किया गया? 1871 में। तो 1871 में भारत में औपनिवेशिक सरकार ने आपराधिक जनजाति अधिनियम पारित किया। ठीक है, और इस अधिनियम के तहत शिल्पकारों, व्यापारियों और चरवाहों के कई समुदायों को आपराधिक जनजातियों के रूप में वर्गीकृत किया गया। जो चरवाहा समुदाय थे, शिल्पकार थे, व्यापारी थे, इन सबको क्या घोषित कर दिया, यानी कि चरवाहे समुदाय के लोग जो दूसरे काम भी करते थे, वो चरवाही कम्युनिटी के थे, उनको अपराधी घोषित कर दिया कि ये क्रिमिनल ट्राइब्स हैं और उनके खिलाफ एक अपराधी जनजाति अधिनियम पारित कर दिया। ठीक है, और उन्हें क्या माना जाने लगा कि ये स्वभाव से और जन्म से अपराधी ही होते हैं। और इस अधिनियम के लागू होने के बाद क्या असर होता है? इस अधिनियम के लागू होने के बाद इन समुदायों से अपेक्षा की गई कि वे अधिसूचित अधिसूचित ग्राम बस्तियों में रहें। इनके लिए अलग से बस्तियां बना दी गई कि आप सिर्फ इन्हीं बस्तियों में रह सकते हो, इनके बाहर आप नहीं रह सकते हो, ये आपके इलाके हैं, आप अपराधी हैं, आप अपराधी जनजाति हैं, ऐसा घोषित कर दिया। ठीक है, फिर उन्हें बिना परमिट के बाहर जाने की अनुमति नहीं थी। गांव की पुलिस उन पर बराबर नजर रखती थी कि इन बस्तियों के बाहर आप नहीं जा सकते बिना लाइसेंस के, बिना परमिट के। पुलिस हमेशा उन पर नजर रखती थी। इससे उनके क्या हो गए, चारागाह सीमित हो गए, क्योंकि अब वो उस क्षेत्र के बाहर नहीं जा सकते थे अपने पशुओं को चराने के लिए। उनकी कृषि उपज कम हो गई और क्या हुआ, और उनके व्यापार शिल्प पर प्रतिकूल प्रभाव भी पड़ा। इन सब समस्याओं का सामना अपराधी जनजाति अधिनियम 1871 के तहत चरवाहे समुदाय को करना पड़ा। ऑलराइट, अब देखें चौथा नियम जो ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने बनाया था वो था चराई कर, कि आपको जो है अब चराई पर क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। तो चराई पर टैक्स जो इनने लगाया था, कर लगाया था, उसके कारण चरवाहों के जीवन पर क्या असर पड़ा, समझते हैं इसको भी। तो देखें, चूंकि कर का भुगतान नगद में करना पड़ता था, टैक्स नगद में चुकाना है भाई, पैसे दो, सीधी सी बात है, ये कहना था ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार का। इसलिए पशुपालकों ने क्या किया, अपने पशुओं को बेचना शुरू कर दिया। कहां से टैक्स चुकाएंगे? और क्योंकि इनने ये कहा था कि आपके पास जितने नंबर ऑफ पशु हैं, यानी कि जितनी संख्या में जितनी संख्या में आपके पास पशु हैं उस हिसाब से आपको टैक्स चुकाना पड़ेगा चराने के लिए। आपके पास 10 हैं, 10 के बराबर टैक्स चुकाओ, आपके पास 100 हैं, 100 के बराबर टैक्स चुकाओ। तो अब ये टैक्स नहीं चुका पाते थे, तो इन्होंने सोचा कि भाई हम पशुओं की संख्या को कम कर देते हैं, पशुओं को बेच देते हैं। तो पशुपालकों ने अपने पशुओं को बेचना शुरू कर दिया और करों के भारी बोझ से उनकी आर्थिक स्थिति पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। टैक्स का बोझ इन पर बढ़ता जा रहा था, तो इनकी स्थिति जो है दिन ब दिन आर्थिक स्थिति गिरती जा रही थी। और अब अधिकांश पशुपालक साहूकारों से ऋण लेने लगे थे, यानी कि पैसा उधार लेने लगे थे, क्योंकि उनके पास पैसा ही नहीं था।
तो जो ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने चरवाहों पर काफी सारे नियम कायदे कानून थोपे थे, उनका असर चरवाहा समुदाय पर किस तरीके से पड़ा, उसकी चर्चा हमने इस क्वेश्चन में की है। तो सारी बातें क्लियर हो गई। अगर ये क्वेश्चन आता है आपसे और किसी भी तरीके से आ सकता है, ऐसा मतलब अभी तो पूरा इकट्ठा करके आपको बताया गया कि भार ये अपराधी जनजाति अधिनियम का क्या प्रभाव पड़ा, चराई कर का क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। ये अलग से भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि अपराधी जनजाति अधिनियम 1871 का पशुपालकों या चरवाहों पर क्या असर पड़ा। जब ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने चराई कर लगाया तब चरवाहे समुदाय पर क्या असर पड़ा, ठीक है। चलिए, तो कुछ इस तरीके से भी अलग-अलग सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, तो उस तरीके से आप लिख देना। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, मसाई समुदाय के चारागाह उनसे क्यों छिन गए, कारण बताएं। मसाई समुदाय की बात हो रही है, मसाई समुदाय कहाँ का समुदाय है बताइए जरा, भारत का है या किसी दूसरे देश का है, और अगर भारत का है तो किस स्टेट का है, बताइए भाई जल्दी से कमेंट करके। मसाई समुदाय के चारागाह उससे क्यों छिन गए, कारण बताएं। उसके पहले मेरे सवाल का आंसर आपको कमेंट में देना है कि मसाई कम्युनिटी जो है भारत की है या किसी दूसरे देश की है। अगर आपको लगता है कि भारत की है तो कहाँ की है? आया कमेंट, याद आया? मसाई समुदाय है, मसाई कम्युनिटी एक चरवाहा कम्युनिटी ही है जो अफ्रीका की है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर पूछा है कि मसाई कम्युनिटी से या मसाई समुदाय से उनके चारागाह क्यों छिन गए, इसका रीजन बताइए। समझ लेते हैं। तो मसाई समुदाय ने निम्नलिखित कारणों से अपनी चारागाह की भूमि खो दी। पहला कारण था उपनिवेशवाद। पहला कारण क्या था? उपनिवेशवाद, यानी कि जब ब्रिटिश सरकार ने वहां पर जाके अपना शासन स्थापित कर लिया था। तो 19वीं सदी के उत्तरार्ध में, उत्तरार्ध यानी कि शुरुआत में, उत्तरार्ध का मतलब क्या होता है? शुरुआत में, 19वीं सदी के शुरुआत में यूरोप साम्राज्यवादी शक्तियों ने, यानी कि यूरोप की जो शक्तियां थी, यूरोप की जो कंट्रीज थी, जो अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहती थी हर जगह कब्जा करके। साम्राज्यवाद का मतलब क्या होता है? अपने साम्राज्य को बढ़ाना। तो यूरोपियन कंट्रीज क्या करती थी? जगह जगह जाके वहां पर हमला करके युद्ध के माध्यम से या वहां के लोगों को गुलाम बना के वहां अपना शासन बना लेती थी, ठीक है। तो यूरोपीय साम्राज्यवादी शक्तियों ने अफ्रीका में क्षेत्रीय कब्जे के लिए संघर्ष किया और इस क्षेत्र को अलग-अलग उपनिवेशों में विभाजित कर लिया। यानी कि यूरोपियन कंट्रीज ने अफ्रीका के अलग-अलग क्षेत्र पर अपना अपना कब्जा कर लिया। कहीं ब्रिटिशर्स ने कर लिया, कहीं जर्मनी के लोगों ने कर लिया, कहीं फ्रांसीसियों ने कर लिया, कहीं स्पेन के लोगों ने कर लिया, कहीं पुर्तगीज ने कर लिया, ठीक है। तो 1885 की बात है, 1885 की बात है।
अठारह में ब्रिटिश केन्या, यानी कि केन्या पर किसका अधिकार हो गया? ब्रिटिशर्स का, तो उसका नाम क्या रख दिया? ब्रिटिश केन्या। और जर्मन तंजानिया, ठीक है, तंजानिया पर किसने अधिकार कर लिया? जर्मनी ने। तो उनके बीच एक अंतरराष्ट्रीय सीमा के साथ मसाई भूमि को आधा काट दिया। ब्रिटिश केन्या मानी कि मसाई समुदाय जो है इतने पूरे भाग में रह रहा है, मान लो अफ्रीका के इतने भाग में कौन रह रहा है? मसाई, ठीक है। अब इनको दो भागों में बांट दिया। इस तरफ इनने कर दिया कि ये होगा ब्रिटिश केन्या, ब्रिटिश का शासन होगा ब्रिटिश केन्या, और ये क्या हो गया यहाँ जर्मन तंजानिया। इसको दो भागों में बांट दिया, यानी कि मसाई कम्युनिटी जहां निवास करती थी उसको दो भागों में बांट दिया। केन्या और तंजानिया का पार्ट था, एक को नाम दे दिया ब्रिटिश केन्या और दूसरे को नाम दे दिया जर्मन तंजानिया, ऐसे दो भागों में बांट दिया, ठीक है। और इसके बाद इसके बाद क्या किया, सबसे अच्छी चारागाह भूमि धीरे धीरे श्वेत लोगों के लिए ले ली गई। जो जहां पर ज्यादा चारा उगता था, हरा हरा भरा एरिया जो था, उपजाऊ एरिया था, वो धीरे धीरे अंग्रेजों ने अपने कब्जे में ले लिया। श्वेत लोग यानी कि अंग्रेज, तो उनको दे दिया गया। और मसाई को दक्षिण केन्या और उत्तरी तंजानिया के एक छोटे से क्षेत्र में धकेल दिया गया कि आप भाई एक छोटे से क्षेत्र में जाओ जो ज्यादा उपजाऊ नहीं है। तो इस तरीके से उनके चारागाह को इन्होंने छीन लिया। फिर क्या हुआ, मसाई ने अपनी पूर्व औपनिवेशिक भूमि का लगभग 60% हिस्सा खो दिया। यानी कि जो भूमि उनके पास थी औपनिवेशिक शासन के पहले, जब तक ये यूरोपियन कंट्रीज अफ्रीका में नहीं आई थी, उसके पहले जितना भाग था उसका 60% इन्होंने खो दिया, क्योंकि वहां पर औपनिवेशिक शासन का कब्जा हो गया। वे अनिश्चित वर्षा और खराब चारागाहों वाले शुष्क क्षेत्र तक सीमित थे। अब इन्हें अनुपजाऊ क्षेत्र दे दिया, जहां पर बारिश नहीं होती थी, जो सूखे से प्रभावित रहते थे, वो क्षेत्र इन्हें दे दिए। फिर खेती के विस्तार की बात पूछी गई थी, ठीक है। चलिए अब देखें खेती का विस्तार। तो 19वीं सदी के उत्तरार्ध से यानी कि 19वीं सदी के शुरुआत से पूर्वी अफ्रीका में ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने स्थानीय किसान समुदायों को खेती का विस्तार करने के लिए प्रोत्साहित किया। अब ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने क्या कहा इनसे? इनसे कहा कि चारागाहों की जमीनों को आप किसमें बदल दो, खेतों में बदल दो, यहाँ पर खेती होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे जैसे खेती का विस्तार हुआ, चारागाह भूमि को खेतों में बदल दिया गया। तो इस तरीके से और इनके चारागाह जो बचे खुचे थे वो भी छिनते चले गए।
अगली बात, पूर्व औपनिवेशिक समय में मसाई चरवाहों ने आर्थिक और राजनीतिक दोनों रूप से अपने कृषि पड़ोसियों पर प्रभुत्व जमाया था। जब तक औपनिवेशिक शासन अफ्रीका में नहीं था उस समय की बात हो रही है, यानी कि पूर्व औपनिवेशिक समय की, औपनिवेशिक शासन से पहले जब तक अंग्रेजों का शासन नहीं आया था अफ्रीका में, उसके पहले जो चरवाहे थे, मसाई समुदाय जो था सिर्फ चरवाहों का काम करता था, तो उन्होंने आर्थिक और राजनीतिक दोनों रूप से किसानों पर अपना अधिकार जमा के रखा था। यानी कि किसानों के कंपैरिजन में चरवाहा समुदाय जो है बहुत मजबूत हुआ करता था। और अब अंग्रेज आए, चरवाहों को कमजोर कर दिया और उनकी चारागाह भूमि को खेतों में बदल दिया गया। यानी कि अब किसान जो हैं चरवाहों से, खेती किसानी चरवाही से ज्यादा मजबूत हो गई, स्थिति एकदम पलट गई और औपनिवेशिक शासन के अंत तक स्थिति एकदम ही पलट गई, जो बात अभी मैंने कही है। तो इस तरीके से मसाई समुदाय के चरवाहे छिन गए और उनकी जिंदगी एकदम पूरी तरीके से परिवर्तित हो गई। ऑलराइट, चलिए चलिए अगला काम क्या किया था ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने? रिजर्व की स्थापना करी थी, ठीक है, जिसके तहत भी चारागाहों को खत्म किया गया था। पहला काम क्यों किया, क्यों चारागाह छिन गया? क्योंकि खेती का विस्तार करना चाहते थे। दूसरा कारण था रिजर्व की स्थापना करना। <clears throat> क्या? रिजर्व की स्थापना करना। तो चारागाह भूमि के बड़े क्षेत्रों को भी खेल रिजर्व में बदल दिया गया, जैसे केन्या में मसाई मारा और सांबुरु नेशनल पार्क और तंजानिया में सेरेंगेटी नेशनल पार्क। इन सबको रिजर्व क्षेत्र घोषित कर दिया। चारागाहों को रिजर्व क्षेत्र घोषित करके बाद में उन्हें नेशनल पार्क में बदल दिया गया, जिससे चारागाह खत्म हो गए। और जो चरवाहा समुदाय था उनको इन क्षेत्रों में, ये जो आरक्षित क्षेत्र थे, रिजर्व क्षेत्र थे, इनमें प्रवेश करने की अनुमति नहीं थी। वे ना तो जानवरों का शिकार कर सकते थे और ना ही इन क्षेत्रों में अपने झुंड चरा सकते थे। अब प्रवेश ही नहीं कर पाएंगे तो शिकार कैसे करेंगे, अपने पशुओं के झुंड को कैसे चरा पाएंगे उन क्षेत्रों में, ठीक है। और अक्सर ये रिजर्व ऐसे क्षेत्रों में होते थे जो पारंपरिक रूप से मसाई झुंडों के लिए नियमित चारागाह का काम करते थे, ठीक है। ये क्षेत्र, ये रिजर्व ऐसे क्षेत्रों में होते थे जो पारंपरिक रूप से मसाई झुंडों के लिए नियमित चारागाह थे। अब उन क्षेत्रों में घुसने के लिए इनको पाबंदी लगा दी गई। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर देखा जाए तो जो सेरेंगेटी नेशनल पार्क है, सेरेंगेटी नेशनल पार्क कहाँ पर है? तंजानिया में है, ठीक है। सेरेंगेटी नेशनल पार्क कहाँ पर है? तंजानिया में है।
तो सेरेंगेटी नेशनल पार्क को मसाई चारागाह भूमि के चौदह हजार सात सौ साठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बनाया गया था। चारागाह का कितना क्षेत्र था? चौदह हजार सात सौ साठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में क्या बना दिया गया इनने? क्या बना दिया? नेशनल पार्क बना दिया। यानी कि इतना बड़ा क्षेत्र किसके लिए था? इतना बड़ा क्षेत्र पहले ये चारागाह के लिए था। ठीक है, क्लियर हो गई यहाँ तक की बात। तो इस तरीके से इन्होंने ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने रिजर्व क्षेत्रों को, सॉरी चारागाह क्षेत्रों को रिजर्व क्षेत्र में और नेशनल पार्क में बदल दिया गया, जिससे चारागाह की भूमि मसाई जनजातियों से छिन गई। ठीक, चारागाहों की गुणवत्ता में गिरावट आई। ठीक है, अब क्या होता है भाई, चारागाह इनसे छीन लिए गए, जो बची खुची भूमि थी वो भी सूखी भूमि जहां पर सूखे की संभावना रहती थी, चारागाह नहीं उग पाता था, वहां पर इन्हें जाने के लिए मजबूर कर दिया गया। जो बचा कुचा चारागाह था सिर्फ उसी भूमि पर उनके पशु खा मतलब पशु भोजन प्राप्त कर सकते थे, चराई कर सकते थे। तो उसी भूमि पर बार बार चराई करने के कारण उन चारागाहों की गुणवत्ता यानी कि क्वालिटी कम हो गई। ठीक है, तो बेहतरीन चारागाह भूमि और जल संसाधनों के खत्म होने से, बेहतरीन चारागाह भूमि और जल संसाधन खत्म हो चुके थे, तो इनके खत्म होने से उस छोटे से भूभाग पर दबाव बढ़ा, जिसके भीतर मसाई जो है बहुत ही सीमित थे, मसाई सीमित थे, यानी कि उसी आ, उसी स्थान में ही आपको रहना है, वहीं पर पशुओं को आपको चराने का काम करना है, यानी कि आपकी जिंदगी, आपका क्षेत्रफल सीमित हो गया। ठीक, तो एक छोटे से क्षेत्र में लगातार चराई का मतलब अनिवार्य रूप से चारा चारागाहों की गुणवत्ता में गिरावट था। अब एक इतना क्षेत्र है, इस पर ही पशु जो है चरने का काम कर रहे हैं। ठीक है, अब बार बार घास उग रही है और उसी पर चराई का काम हो रहा है और पशुओं की संख्या ज्यादा है, तो वो क्षेत्र कैसा हो जाएगा, धीरे धीरे वो बंजर हो जाएगा, उसकी क्वालिटी कमजोर हो जाएगी और उस क्षेत्र में फिर हमेशा चारे की कमी रहेगी और मवेशियों को खिलाना एक लगातार समस्या बन गई कि अब हम मवेशियों को भोजन कैसे उपलब्ध कराएं। मवेशियों को भोजन नहीं मिलेगा, मवेशी मर जाएंगे, कमजोर हो जाएंगे, फिर वो और किसी काम में नहीं आ सकेंगे, जिससे चरवाहे समुदाय के रोजगार पर सीधा असर पड़ा। ठीक है, तो इस तरीके से मसाई लोगों के चरगा चार, चारागाहों को छीना गया और इस तरीके से उन चारागाहों पर निम्न प्रकार के कार्य करे गए, जैसे खेती का विस्तार किया गया, रिजर्व की स्थापना करी गई, जिससे चारागाहों की गुणवत्ता में लगातार गिरावट आई। चलिए, क्वेश्चन नंबर फोर है, ध्यान से सुनना है, ध्यान से समझना है। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, देख लेते हैं क्या कहा गया है कि आधुनिक विश्व ने भारत और पूर्वी अफ्रीकी चरवाहा समुदायों के जीवन में क्या बोला गया है? आधुनिक विश्व ने भारत और पूर्वी अफ्रीकी चरवाहा समुदायों के जीवन में जिन परिवर्तनों को जन्म दिया उनमें कई समानताएं थीं। यानी कि भारत और पूर्वी अफ्रीका के चरवाहों का जो जीवन परिवर्तित हुआ उसमें काफी सारी समानताएं थी। ठीक, एक बात, ऐसे दो परिवर्तनों के बारे में लिखिए जो भारतीय चरवाहों और मसाई गडरियों दोनों के बीच समान रूप से मौजूद थे। परिवर्तनों में समानता थी, तो ऐसे दो एग्जाम्पल भी लिखने हैं, दो ऐसे परिवर्तन भी लिखने हैं जिसमें भारतीय चरवाहे और मसाई गडरियों यानी कि मसाई चरवाहों के बीच हमें इक्वालिटी दिखाई देती है। देख लेते हैं। <clears throat> देखें, दोनों देश यानी कि भारत और अफ्रीका, क्या क्या है? भारत और अफ्रीका की बात हो रही है, ठीक है। तो दोनों देशों में यानी कि भारत और अफ्रीका में पशुपालकों ने अपने झुंड में मवेशियों की संख्या कम कर दी। क्यों? क्योंकि दोनों ही जगह ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन ने ये कहा था कि चारागाह अब हमारे कब्जे में रहेंगे, आरक्षित क्षेत्र बन जाएंगे, आरक्षित क्षेत्रों में आपके आने में पाबंदी रहेगी, अगर आप मवेशियों को लेके आते हैं तो आपको परमिट बनवाना पड़ेगा, जितनी संख्या में मवेशी होंगे उतना ज्यादा टैक्स भरना पड़ेगा। तो अब चाहे वो भारतीय हों चाहे अफ्रीका के लोग हों, दोनों जगह के पशुपालकों को अपने झुंड में से पशुओं की संख्या कम करनी पड़ी। ठीक, एक बात, क्योंकि बड़ी संख्या में पशुओं को खिलाने के लिए पर्याप्त चारागाह नहीं थे। ठीक है, ये दोनों परिवर्तन दोनों जगह पर हुए, ये समानता दिखाई देती है। दूसरी बात, जब पुराने चारागाहों तक पहुंचना कठिन हो गया तो नए चारागाह खोजे गए दोनों जगह पर, यानी कि जिनके पुराने चारागाह थे जहां पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया था, तो भारत और अफ्रीका दोनों के लोग अपने पुराने चारागाहों में नहीं जा सकते थे, तो दोनों ने नए चारागाहों को खोजा। ठीक है, तो ये दो परिवर्तन ऐसे हैं भारत और अफ्रीका में, भारत और अफ्रीका के चरवाहा समुदायों में, जिनने दोनों जगह के चरवाहों को प्रभावित किया। ठीक है, चलिए तीसरी बात, कई लोगों ने कई लोगों ने पशुपालन गतिविधियों को आय के अन्य स्रोतों के साथ जोड़ दिया। क्या कहा गया है? कई लोगों ने पशुपालन गतिविधियों को आय के अन्य स्रोतों के साथ जोड़ दिया और इस प्रकार आधुनिक विश्व के परिवर्तनों के अनुकूल खुद को ढाल दिया। अब पशुपालन जो है इनका व्यवसाय नहीं रह गया, क्योंकि पशु की संख्या ही कम होती जा रही थी, पशु कमजोर होते जा रहे थे, उनको भोजन नहीं मिल पा रहा था, तो इन्होंने क्या किया, आय के अन्य स्रोत ढूंढने चालू कर दिए भारत और अफ्रीका दोनों के जो है चरवाहों ने। ठीक है, तो और इस तरीके से आधुनिक विश्व में जो परिवर्तन हुए उनके अनुकूल दोनों जगह के चरवाहों ने खुद को ढालने का प्रयास किया। ऑलराइट, क्लियर हो गया ये आंसर भी। सीधी सी बात है, हमसे ये पूछा गया था इस क्वेश्चन में कि भारत के चरवाहे समुदाय और अफ्रीका के चरवाहे समुदाय के जीवन में जो ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के कारण परिवर्तन हुए थे, उन परिवर्तनों में दोनों जगह में क्या-क्या समानताएं थी, वो बात हमने कर ली। ठीक, क्लियर है? चलिए, तो कहीं भी कोई डाउट हो बताओ जल्दी से कमेंट में, आपका आंसर कमेंट बॉक्स में पहुंचाया जाएगा। ऑलराइट, चलिए, तो NCERT solutions के चार क्वेश्चंस हमने कर लिए, यानी कि चार क्वेश्चंस ही थे इसमें, काफी सारी चीजें हमने इसमें जान ली। उम्मीद है सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब अगला सेशन जो होगा वो होगा इस चैप्टर के 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का। कितना? टोटल 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का। तो जल्दी से नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही Next Video आता है आपको वो वीडियो तुरंत मिल जाए, आप हमारे साथ तुरंत ही जुड़ पाए। ऑल राइट, चलिए, तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी चीज़ें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi, Bihar, UP, MP, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही जगह एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.